हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिए हैं जो बोर्ड के द्वारा प्रीवियस ईयर में ये सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और यही सब प्रश्न जो आज आपको हम हल करके बताएंगे, यही सब प्रश्न जो है 21 फरवरी को आपके पेपर में सेम टू सेम यही प्रश्न छपेगा। फ्रेंड्स, आपको एक बात बता दें कि आपको गणित में जो बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं उसको आप ट्रिक के माध्यम से कैसे हल कर सकते हैं और इसके साथ आपको उसके हल करने का तरीका क्या है उसको आपको सिंपल तरीका से समझाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपके सामने पहला प्रश्न है कि दी गई संख्या में अभाज्य संख्या होगी। देखिए फ्रेंड्स, ये इसका आपके सामने ऑप्शन है। अभाज्य संख्या का मतलब होता है वे संख्याएं जो स्वयं से कटती है उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभाज्य संख्या में जैसे दो, तीन, पाँच, सात, डॉट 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 इस तरह संख्या होता है जो स्वयं से कटता है तो अभाज्य संख्या कहलाती है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपसे प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, दो सही होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन में तो इसका सही जवाब होगा दो। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि समीकरण यक्स माइनस वाई बराबर दो एवं यक्स प्लस वाई बराबर दो का हल होगा। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। फ्रेंड्स, इसको आपको हम ट्रिक के माध्यम से समझाएंगे और आपको जैसे पेपर में हल करना है उसको दोनों विधि को समझाएंगे। तो पहले इसको ट्रिक से देख सक देख लेते हैं कि ट्रिक से कैसे हल होगा। देखिए फ्रेंड्स, यक्स माइनस वाई बराबर दो दिया है, यक्स प्लस वाई बराबर दो दिया है, तो इसमें आप इसका मान रख के हल करके, जैसे ऑप्शन में जो दिया है इसका मान रख के हल करके देख लीजिएगा कि इसमें क्या होगा। इसको हल करके पहले बताते हैं, फिर ट्रिक बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जैसे है तो यहाँ पर रखिए यक्स माइनस वाई बराबर कितना है, दो, इसको समीकरण एक मान लेंगे। यहाँ पे यक्स प्लस वाई बराबर दो और इसको समीकरण नंबर दो मान लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, अब इसको क्या करेंगे, आप इसको जोड़ेंगे, लिखेंगे जोड़ने पर, जोड़ने पर जब जोड़ेंगे देखिए यक्स यक्स कितना होगा, दो यक्स, वाई में से वाई चल जाएगा, कट जाएगा, दो दो कितना हो जाएगा चार, और यक्स बराबर कितना हो जाएगा चार, और दो को पक्षांतर करेंगे दो हो जाएगा, यक्स बराबर दो का चार में भाग देंगे दो होगा, यक्स का मान दो आया। अब इस यक्स का मान किसी समीकरण में रख के हल कर लीजिए। चलिए यहाँ पे करते हैं, लिखिए समीकरण एक में यक्स बराबर दो रखने पर, पूरा स्टेप बाय स्टेप सिखा रहे हैं फ्रेंड्स, फिर आपको ट्रिक भी बताएंगे कैसे आप डायरेक्ट हल कर सकते थे। देखिए अब समीकरण एक यक्स माइनस वाई बराबर दो है, यक्स का मान दो है तो दो रखिए, माइनस वाई बराबर दो, माइनस वाई दो, दो को पक्षांतर माइनस दो, तो माइनस वाई बराबर दो में से दो गया जीरो, तो वाई बराबर कितना आ गया जीरो। तो आपका जो यक्स का मान आया दो और वाई का मान आया जीरो। चलिए यहाँ पे देखिए यक्स का मान दो है, वाई बराबर का मान जीरो है, तो ये इसका सही जवाब होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको ट्रिक से कैसे आप हल कर सकते थे। आप क्या कर सकते थे कि यहाँ यक्स और वाई के जो मान दिया है इसमें आप ऑप्शन में रख के देखेंगे कि दो किस पे आ रहा है। तो चलिए देखिए, अब यहाँ पे यक्स का मान यहाँ पे दो रखते हैं आप, यहाँ पे दो, और वाई का मान यहाँ पे जीरो रखते हैं, तो दो में से जीरो घटाते हैं तो दो आ जाता है। इसी को इसमें भी रख के देख लीजिए दो आ रहा है कि नहीं। तो यक्स की जगह पे दो रखते हैं, वाई की जगह पे दो, दो में जीरो जोड़ते तभी पे आपको कितना आता है तो, तो इस तरह आप ट्रिक के माध्यम से बहुविकल्पीय प्रश्नों को साथ में हल कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको दोनों विधि बता दी, दोनों विधि में से जो आपको अच्छा लगे उसी विधि से आप बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल कर लीजिएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि यक्स बराबर ए कामा वाई बराबर दो समीकरण यक्स प्लस वाई बराबर चार का एक हल है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। अब फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। देखिए यहाँ यक्स का मान ए दिया है, वाई का मान दो दिया है, यहाँ यक्स प्लस वाई बराबर चार है, तो इसमें ए का मान पूछ रहा है। तो यहाँ पे जो समीकरण है यक्स प्लस वाई बराबर चार दिया है, यक्स का मान ए दिया है, तो यक्स का मान यहाँ पे ए रख लीजिए, प्लस वाई का मान कितना दिया है दो रख लीजिए, चार। अब इसी को हल कर लीजिए, देखिए ए चार होगा, दो को पक्षांतर माइनस दो, तो ए बराबर कितना हो जाएगा चार में दो के दो। तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, ए का मान आया दो, तो इसमें से सही जवाब आपका कौन सा होगा, ए होगा। फ्रेंड्स जिस जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपका चौथा नंबर का सवाल है कि यदि यक्स स्क्वायर माइनस एक बटा के नौ इक्वल टू जीरो तो यक्स का मान होगा। यहाँ यक्स का मान पूछ रहा है, तो देखिए पहले इसको हल करके यक्स का मान ज्ञात करना है। देखिए यक्स स्क्वायर माइनस एक बटा के नौ बराबर कितना है जीरो, तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक बटा के नौ को पक्षांतर करेंगे नौ होगा। अब दोनों पक्षों का करड़ी ले लीजिए, तो करड़ी लेते हैं, तो यक्स का मान क्या हो जाएगा, देखिए एक का वर्गमूल एक, नौ का वर्गमूल तीन। तो देखिए यक्स का मान जब वर्गमूल निकालते हैं तो इसका प्लस माइनस लिखते हैं, तो यक्स का मान कितना आएगा, यक्स का मान आया प्लस माइनस एक बटा के तीन। यहाँ ऑप्शन में देख लीजिए, तो यहाँ पे ऑप्शन में इसका जवाब क्या है, सही सी वाला सही है, प्लस माइनस एक बटा के तीन इसका सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे कह रहा है द्विघात समीकरण तीन यक्स स्क्वायर प्लस चार यक्स माइनस पाँच बराबर जीरो का विविक्तीकरण होगा। अब देखिए विविक्तीकरण ज्ञात करना है, ये इसके सामने ऑप्शन है, इसका यदि आपको आंसर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में डायरेक्ट लिख दीजिए आंसर। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए ये आपका ए का मान होता है, ये बी का होता है, ये सी का होता है। ठीक है, देखिए यहीं पे हल करके आपको समझा देते हैं कैसे लगेगा। जब आपको विविक्तीकरण ज्ञात करना होता है, देखिए विविक्तीकरण को डी से दिखाते हैं और डी बराबर होता है B square minus four A C होता है। बी का मान कितना है चार, चार का स्क्वायर कर लीजिए माइनस फोर, ए का मान कितना है तीन, सी का मान कितना है? माइनस पाँच, यहाँ पर माइनस पाँच रख लीजिए। देखिए चार किसको, चार चौको सोलह, गुणा कर लीजिए। देखिए पाँच दे पंद्रह, पंद्रह चौक को साठ। अब देखिए माइनस का माइनस में गुणा करेंगे प्लस हो जाएगा। अब इसको जोड़ दीजिए, जब जोड़ेंगे छः एक छः कितना होगा? सेवेंटी सिक्स। तो इसका सही जवाब क्या होगा? छिहत्तर। तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है कि द्विघात समीकरण तीन यक्स स्क्वायर माइनस चार यक्स प्लस वन बराबर जीरो के मूल है। अब यहाँ पे इसका मूल पूछा, ये ऑप्शन है वास्तविक और बराबर होगा, वास्तविक और भिन्न, वास्तविक नहीं है या वास्तविक है। तो आपको देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आपको कैसे लगाना है, देखिए यहाँ पे आपको हल करके दिखाते हैं। जब आपका मूल का लक्षण पूछता है फ्रेंड्स, इस तरह ऑप्शन मिलता है, तो आपको पहले इसका B square minus four A C ज्ञात कर लीजिए। देखिए यहाँ पे ये होता है ए, ये होता है बी, ये होता है आपका सी। अब यहाँ पे बी का मान कितना दिया है फ्रेंड्स, बी का मान माइनस चार है, तो यहाँ पे रखेंगे माइनस चार का स्क्वायर माइनस फोर ए का मान कितना है आपका दो है, तो दो रखिए। सी का मान कितना एक, तो एक रख लीजिए। देखिए चार का स्क्वायर कितना होगा, चार चौको सोलह माइनस चार का करें चार दूना के आठ, अब घटा लीजिए, सोलह में सब आठ घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, आठ आ रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स जो ये आठ आ रहा है आपका, तो आठ क्या है आपका, धनात्मक है और वास्तविक संख्या है। तो ये आपका आठ जो आ रहा है वास्तविक है और इसका जो मान आ रहा है बराबर आ रहा है नहीं, तो बराबर नहीं आ रहा है, तो वास्तविक और क्या हो जाएगा, भिन्न भिन्न होगा, अलग अलग होगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका बी वाला, वास्तविक और भिन्न होगा, अलग अलग होगा। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका बी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल चार अनुपात नौ के अनुपात में है, त्रिभुजों की भुजाओं का अनुपात होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दो समरूप दिया है और उसमें क्षेत्रफलों का अनुपात दिया है, तो इसमें त्रिभुज की भुजाओं में अनुपात पूछ रहा है। देखिए आपका जैसे क्षेत्रफल है तो area A one A two ले लीजिए, या भुजा को क्या दिखाते हैं, जैसे साइड से दिखाते हैं तो साइड मतलब वन मान लीजिए, इसका साइड टू मान लीजिए, इसको डायरेक्ट भी लगाएंगे अभी बताएंगे, पहले इसको देख लीजिए। तो ये क्या होता है कि भुजाओं का स्क्वायर होता है। तो ए वन ए टू कितना दिया है, चार बटा के नौ दिया है, यहाँ एस वन बटा के एस टू का होल स्क्वायर है। अब यहाँ से स्क्वायर हटाना तो क्या करेंगे, दोनों पक्षों को रूट ले लीजिए। जब रूट लेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, चार का वर्गमूल दो होगा, नौ का वर्गमूल तीन होगा, और यहाँ पे एस वन बटा के एस टू ये भुजा है। अब यहाँ पे अनुपात लिखना तो दो अनुपात तीन हो जाएगा। कितना हो गया फ्रेंड्स, तो आपका इसका सही जवाब तो होगा आपका बी। अब देखिए फ्रेंड्स इसको ट्रिक से लगाना रहेगा ना, तो आप बस यहाँ पे देखिए यदि क्षेत्रफल दिया है ना तो देखिए आपका वर्गमूल निकाल दिए, चार का वर्गमूल कितना हो जाएगा दो और नौ का वर्गमूल होगा तीन। इसको बिना लिखे आप एक मिनट में लगा सकते हैं। ठीक है, क्षेत्रफल देगा और भुजा का अनुपात पूछता है ना, तो आप चार का वर्गमूल कितना हो जाएगा दो और नौ का वर्गमूल हो जाएगा तीन। बस आपको ध्यान क्या देना है कि क्षेत्रफल का मान देना चाहिए और यदि भुजा का मान पूछता है तो इस प्रकार से लगाना है, तो दो अनुपात तीन हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले सवाल को देखते हैं।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि बिंदुओं माइनस दो कामा छः और माइनस दो कामा दस को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स मध्य बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है तो आपका मध्य बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, देखिए यहाँ पे मध्य बिंदु, ठीक है, आपका होता है x one plus x two बटा के दो comma y one plus y two बटा के दो। ये मध्य बिंदु का है। देखिए ये पहले होता है यक्स वन, ये वाई वन होता है, ये यक्स टू होता है, ये वाई टू होता है। अब यहाँ पर मान रख लीजिए, देखिए माइनस दो और ये क्या है माइनस दो बटा के दो कामा वाई वन का मान है छः और वाई टू का मान है दस बटा के दो, ठीक है। देखिए दो दो कितना माइनस चार बटा के दो होगा, ये कितना सोलह बटा के दो होगा। देखिए भाग देंगे तो माइनस दो और ये कितना है दो आठ सोलह, कितना माइनस दो कामा आठ। देखिए यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ पे देख लीजिए माइनस दो कामा कितना है आठ आया है, तो इसका सही जवाब आपको होगा सी। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से सभी सवालों को लगाना है। चलिए यहाँ पे आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, त्रिकोणमिति से है कि टू टेन तीस अंश बटा के वन प्लस टेन स्क्वायर तीस अंश। ये तो डायरेक्ट फार्मूला होता है फ्रेंड्स, फार्मूला पे डायरेक्ट लगाते तो लग जाता है, लेकिन आपको यहाँ पे हल करके बताएंगे कैसे लगेगा। देखिए आपको हल करना है टू टेन तीस अंश और बटा के वन प्लस टेन स्क्वायर तीस अंश, ठीक है। अब इस सवाल को लगाना कैसे लगाएं, दो गुणे, अब टेन तीस अंश का मान पता होना चाहिए कितना होता है, एक बटा करड़ी में तीन होता है, वन प्लस टेन स्क्वायर तीस, तो टेन तीस अंश का मान अभी बता एक बटा करड़ी तीन, यहाँ पे स्क्वायर है तो यहाँ पे स्क्वायर ले लीजिएगा। अब हल कीजिए, देखिए दो का एक में करेंगे तो कितना हो जाएगा दो, ठीक है, और बटा के करड़ी तीन हो जाएगा। ये पूरा बटा के एक प्लस इसका गुणा करेंगे तो कितना, अरे वर्ग वर्ग करेंगे तो एक का वर्ग एक होगा, करड़ी तीन का वर्ग तीन हो जाएगा। देखिए ये दो बटा कितना है करड़ी तीन है, और पूरा के बटा कितना तीन के तीन एक कितना हो जाएगा चार बटा के तीन। अब बटा के तो पलट दीजिए इसको, जब पलटेंगे कितना होगा दो बटा करड़ी तीन और गुणा तीन बटा कितना हो जाएगा चार। देखिए दो एक दो, दो दूना के चार। अब फ्रेंड्स क्या करेंगे, अब यहाँ पे आपको जो करना है आप करेंगे, देखिए तीन का एक में करेंगे तीन और दो का कड़ी में करेंगे कड़ी दो। आप तो देखिए त्रिकोणमिति में किसी का ये मान तो होता नहीं है, यहाँ पे परिमेयकरण कर लीजिए। देखिए तीन बटा के दो कड़ी में तीन, कड़ी तीन का अंश में गुणा और कड़ी तीन का हर में गुणा, ठीक है। अब देखिए गुणा कर लीजिए तो ये कितना हो जाएगा कड़ी तीन हो जाएगा, ये दो गुणे कड़ी तीन का कड़ी तीन में करेंगे तो कितना हो जाएगा तीन, तीन से तीन कट गया, आपको हो गया कड़ी तीन बटा के दो। आपका मान आया इसको हल करने के बाद कितना कड़ी तीन बटा के दो। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिए कि किसका मान कड़ी में तीन बटा के दो होता है, तो साइन साठ अंश का मान भी कितना होता है, साइन साठ अंश का मान कड़ी में तीन बटा के दो होता है, कास साठ अंश का मान एक बटा के दो होता है, टेन साठ अंश का मान होता है कड़ी में तीन, साइन तीस अंश का मान होता है एक बटा के दो। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब कितना कौन सा होगा, ए वाला होगा। देखिए इसका मान होता है कड़ी में तीन बटा के दो, यहाँ पे याद भी कर लीजिए। कास साठ अंश का मान होता है ये, टेन साठ अंश का मान सिर्फ कड़ी में तीन होता है, इसका मान होता है एक बटा के दो। तो फ्रेंड्स इसमें सही जवाब कौन सा होगा आपका, ए वाला इसका सही जवाब होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार के सवाल को ऐसे लगाना है आपको। चलिए अगले नंबर का सवाल देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे कि साइन ए बराबर तीन बटा के पाँच हो तो कास ए का मान होगा। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को कैसे लगाना है, तो यहाँ पे दिया है कि साइन ए बराबर कितना दिया है, तीन बटा के पाँच। अब फ्रेंड्स देखिए आप कास ए का पूछ रहा है, जब भी पूछेगा देखिए अब साइन ए बराबर क्या होता है आपका तीन बटा के, मतलब फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के आधार, लंब बटा कर्ण होता है, ठीक है। देखिए कितना होगा, तीन पाँच। पर इसको देख लीजिए, फिर उसके बाद डायरेक्ट ट्रिक से बता देंगे इसको कैसे लगा सकते हैं यदि बहुविकल्पी हम पूछता है तब। अब देखिए फ्रेंड्स आपका लंब आ गया कितना, लंब आ गया तीन, कर्ण कितना आ गया आपका पाँच आया। पाइथागोरस प्रमेय से लगाएंगे तो आपको पता है कर्ण का स्क्वायर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब यहाँ कर्ण का मान कितना दिया है पाँच, यहाँ पाँच का स्क्वायर कर लीजिए बराबर लंब कितना दिया है, लंब तीन का तो तीन का स्क्वायर, आधार पता करना है, आधार का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स पाँच का स्क्वायर कितना होगा, चलिए यहाँ पर कर लेते हैं, पाँच का स्क्वायर पचास पच्चीस होगा और प्लस तीन का स्क्वायर कितना होगा नौ होगा, बराबर कीजिए। यहाँ पे आधार पता करना है, आधार की स्क्वायर पता करना है, पक्षांतर कर लीजिए तो पच्चीस माइनस कितना होगा नौ, यहाँ पे आधार दिया है स्क्वायर, यहाँ पे सोलह हो जाएगा, यहाँ पे आधार दिया है स्क्वायर। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों को रूट ले लीजिए, तीस सोलह का वर्गमूल कितना होगा चार, या आधार हो जाएगा, ठीक। अब देखिए कास ए का मान ज्ञात करना है ना, तो कास ए बराबर कितना होता है फार्मूला में, कास ए बराबर होता है आधार बटा के कर्ण, कर्ण होता है। आधार कितना है चार, और कर्ण कितना है पाँच है, तो पाँच लिख लीजिए। तो ऑप्शन कास ए का मान कितना होगा चार बटा के पाँच, तो इसमें सही जवाब होगा चार बटा के पाँच। अब देखिए फ्रेंड्स इसको ट्रिक से आप कैसे लगा सकते थे, ट्रिक से देखिए फ्रेंड्स जब आपको साइन ए या कास ए का मान तीन और पाँच देता है ना, तीन और पाँच, तो आपका अगला वाला जो भुजा होगा इसमें चार होगा, ठीक है। अब चार लंब भी हो सकता है, आधार भी हो सकता है, इसके अनुसार तो ये तो आपका कर्ण हो जाएगा, देखिए ये कर्ण हो जाएगा। अब ये आधार ये लंब हो सकता है, दोनों में से कोई एक। अब इस पर निर्भर करता है कि साइन ए का मान दिया है कि कास ए का मान दिया है। तो मान लीजिए ये लंब है, ये आधार है, तो यहाँ कास ए बराबर क्या होता है, आधार बटा कर्ण होता है, तो आधार आपका चार हो जाएगा और कर्ण का पाँच हो जाएगा। तो इस प्रकार से डायरेक्ट भी लगा सकते थे, ठीक है। तो इस आपको हल करके भी बता दिए कि इस सवाल को आप ऐसे हल करके लगा सकते हैं। और ट्रिक्स लगाना होगा तो आप तीन चार पाँच का रेशियो जानिएगा कि आपका तीन चार पाँच का एक रेशियो होता है, तीन चार पाँच का, इसमें भी करके आप लगा सकते हैं सवाल को। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है फ्रेंड्स आपको बता दें कि हम यहाँ पे प्रत्येक चैप्टर से सवाल लिए हैं, ठीक है। यहाँ पे ग्यारहवां नंबर का सवाल है आपका कि एक घड़ी की मिनट की सुई चौदह सेंटीमीटर है, एक मिनट में सुई द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछ रहा है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे आपको पता होगा कि एक घंटा में साठ मिनट होता है, यानी साठ मिनट में साठ मिनट में पूरा एक चक्कर लगाएगा तो कितने अंश का कोण बनेगा, तीन सौ साठ का। तो एक मिनट में कितने अंश का कोण बनाएगा, एक मिनट में आपको बनाएगा तीन सौ साठ बटा के साठ, इसको भाग देंगे जीरो छः, यानी कितने अंश का बनेगा, ये बनेगा छः अंश का कोण। अब देखिए आपको त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है, देखिए त्रिज्यखंड चलिए क्षेत्रफल होता है थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, यानी त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. यहाँ थीटा का मान है सात छः अंश और बटा के यहाँ पर रखेंगे तीन सौ साठ, ठीक है, और गुणा पाई का मान होता है बाईस बटा के सात, आर का मान कितना है चौदह, यानी चौदह के स्क्वायर का मतलब हुआ चौदह गुणे चौदह। अब इसका गुणा भाग कीजिए, देखिए सात के हम सात, सात दूना के चौदह हो गया, छः के हम छः, छः छः के छत्तीस हो गया। देखिए अब दो के हम दो, तीस बार में कटेगा, ये ग्यारह बार में कटेगा तो ये पंद्रह हो जाएगा। कुल मिला के गुणा करके लिखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे गुणा करके लिखते हैं आपको। देखिए ये सवाल इतना में है, ठीक है, ये सवाल ऐसे है इतना में, ठीक। अब गुणा करके लिख लीजिए, देखिए आपको बच रहा ग्यारह गुणे चौदह और बटा के पंद्रह, गुणा कर लीजिए। देखिए चौदह एक एम चौदह, चौदह एकम चौदह, चौदह एक एम चौदह हासिल एक, चौदह एकम चौदह एक पंद्रह, पंद्रह ये हो जाएगा पंद्रह। जब फ्रेंड्स पंद्रह का एक सौ चौवन में भाग देंगे तो आपका आएगा दस दशमलव दो छः, ठीक है। यहाँ पे आप एक सौ चौवन में पंद्रह का भाग देंगे तो कितना आएगा दस दशमलव दो छः, तो इसका सही जवाब होगा दस दशमलव दो छः। तो आप भाग दे के देख लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। आपका बारह नंबर का सवाल है, यदि किसी वृत्त का क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से उसके परिमाप का दोगुना है तब वृत्त का परिधि होगा। फ्रेंड जैसे सवाल करा, देखिए यहाँ पर कह रहा है ना कि वृत्त का क्षेत्रफल, तो यहाँ पे लिखिए, देखिए ये आपके सामने ऑप्शन है, इस सवाल को हल करके बताते हैं। देखिए यहाँ पे लिखते हैं हल और हल करके बताते हैं कि इसका आंसर कैसे आप निकाल सकते हैं। देखिए वृत्त का क्षेत्रफल है तो यहाँ पे लिखिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर, और कह रहा है कि वृत्त की परिमाप कितना, यहाँ पे लिखिए परिमाप, परिमाप इसका कितना गुना है, दो गुना, ठीक है। अब वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. देखिए फ्रेंड्स अब वृत्त का जो ये देखिए ये वृत्त होता है, वृत्त का परिमाप का ये या परिधि का ये, दोनों का फार्मूला एक ही होता है। तो वृत्त की परिधि का फार्मूला होगा टू पाई आर, और इसी को परिधि को ही परिमाप कहते हैं, ठीक है, गुणे दो।
अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से क्या करेंगे कि यहाँ से आप देखिए पाई आर स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे दो का करेंगे दो दूना के चार पाई आर. अब देखिए फ्रेंड्स पाई से पाई कट जाएगा, एक आर से यहाँ से एक आर कटेगा तो आर बराबर कितना हो जाएगा आपका चार हुआ, ठीक। अब फ्रेंड्स देखिए आर का मान तो ज्ञात कर लिए। अब यहाँ पे पूछ रहे हैं तब वृत्त की परिधि होगी, आपको परिधि बताना है। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताया है कि चाहे परिधि कहिए चाहे इसका परिमाप कहिए, दोनों का मतलब एक ही है। देखिए यहाँ पे परिधि, ठीक, परिधि का फार्मूला क्या होगा, टू पाई आर ही होता है। देखिए टू पाई आर का मान कितना है चार, चार रख लीजिए। देखिए चार दूना के आठ और ये हो जाएगा आठ पाई, ठीक है। तो वृत्त की परिधि के वृत्त की परिधि कितना आया फ्रेंड्स आपका आठ पाई हुआ। तो इसका सही जवाब आपका कौन सा होगा, ऑप्शन देख लीजिए। तो इसमें ऑप्शन आपका सही जवाब होगा सी, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है तेरह नंबर का कि गोले की त्रिज्या आर तथा बेलन के आधार की त्रिज्या तथा ऊंचाई क्रमशः आर तथा टू आर है, बेलन तथा गोले के आयतन का अनुपात ज्ञात कीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे किसका अनुपात पूछ रहा है, बेलन का और गोले के आयतन का। यहाँ पे लिखिए बेलन का आयतन, बेलन, ठीक है, यहाँ पे लिख लीजिए बेलन का आयतन अपान, यहाँ पे क्या लिखेंगे फिर गोला का है तो यहाँ पे आप गोले का आयतन लिख लीजिए। चलिए यहाँ पे लिख के बताते हैं आपको, यहाँ पे लिख लीजिए गोले का आयतन, ठीक है, यहाँ पे लिखिए गोले का आयतन, गोले का आयतन, आयतन। अब देखिए बेलन का आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है। गोले का आयतन होता है चार बटा के तीन पाई आर क्यू होता है। अब यहाँ पे मान रख लीजिए, ठीक है। देखिए गोले की त्रिज्या कितना दिया, आर दिया है, तो यहाँ पे गोला का त्रिज्या आर है। बेलन के आधार की त्रिज्या तथा ऊंचाई क्रमशः दिया है। देखिए यानी कि त्रिज्या आपका आर है, ऊंचाई क्या है टू आर। तो चलिए यहाँ रखते हैं। देखिए पाई गुणे त्रिज्या कितना आर है तो यहाँ पे आर का स्क्वायर ही होगा, ऊंचाई कितना टू आर है तो यहाँ पे टू आर कर लीजिए अपान देखिए चार बटा के तीन पाई, यहाँ पे गोले की त्रिज्या क्या है आर है तो आर स्क्वायर आर पे तीन घात ही रहने दीजिए। अब देखिए पाई से पाई कटेगा आपका, ये आर स्क्वायर और आर का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए आर तो टू आर पे तीन घात होगा गुणे, ये जब बटा के जब पलट जाएगा यानी तीन बटा के चार, ये आर क्यू रहने दीजिए यहाँ पे। देखिए आर क्यू से आर क्यू कटेगा दो एक दो, दो दूना के चार, कितना आया तीन बटा के दो। इसको अनुपात में लिखना रहेगा तो कितना लिखेंगे तीन अनुपात दो, और यही इस सवाल का क्या हो जाएगा जवाब होगा। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन में तीन अनुपात दो कहाँ पे दिया है। तो ऑप्शन में देखेंगे फ्रेंड्स दो अनुपात तीन है, यहाँ तीन अनुपात चार है, यहाँ चार अनुपात तीन है, यहाँ तीन अनुपात, तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का समानांतर माध्य ज्ञात करना है, ठीक है, प्राकृतिक संख्याओं का समानांतर माध्य। अब देखिए फ्रेंड्स, समानांतर माध्य बराबर क्या होता है आपको पता होगा। समानांतर माध्य बराबर होता है सभी पदों का योग, सभी पदों का योग। देखिए फ्रेंड्स, फार्मूला इसलिए लिख रहे हैं बार बार ना कि आपको इसी वीडियो में सभी फार्मूला याद हो जाए। यहाँ पदों की संख्या, पदों की संख्या हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्या लिखिए। देखिए एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार पाँच छः सात आठ नौ, ये प्राकृतिक संख्या यानी प्राकृतिक संख्याओं का एक से नौ तक प्राकृतिक संख्याओं के योग बटा के कितना संख्या गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ है तो नौ का भाग दे दीजिए। इसलिए कि सभी पदों का योग यानी जितने भी पद एक से नौ तक की कितनी संख्या आएंगी ये सभी संख्याओं का योग कर लीजिए। और पदों की संख्या में कितने गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ आ रहा तो नौ का भाग दे दीजिए। चलिए इसको जोड़ते हैं। देखिए दो एक तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, और अट्ठाईस में आठ जोड़ दिए छत्तीस, छत्तीस और नौ कितना पैंतालीस, पैंतालीस बटा के नौ, नौ का भाग देंगे पाँच आएगा। तो देखिए आपका आंसर तो ये होगा। अब ऑप्शन में देख लेते हैं कि पाँच कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो डी वाला आपका सही जवाब होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है पंद्रह नंबर का कि बारह कामा बीस कामा इक्कीस उनतीस इक्कीस उनतीस बारह उनतीस चौबीस तथा उनतीस का बहुलक होगा। देखिए फ्रेंड्स, बहुलक का मतलब होता है कि जो आपका ये आपका श्रेणी सीरीज दिया रहता है, मतलब संख्या जो दिया रहा है, इसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई होती है उसी संख्या को क्या कहते हैं, वो बहुलक होता है। यहाँ पे देखिए एक इक्कीस इक्कीस और देखिए इक्कीस दो ही बार है, लेकिन उनतीस को देखिए उनतीस एक बार यहाँ पे है, उनतीस यहाँ पे है, उनतीस यहाँ पे है, उनतीस यानी चार बार। इसमें देखेंगे तो इन संख्याओं में सबसे अधिक बार कौन सी संख्या है, उनतीस, तो इसका बहुलक क्या होगा, तो इसका बहुलक होगा आपका ए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। जितने फ्रेंड्स आपको यहाँ पे प्रश्न हल करवा रहे हैं यही बोर्ड में छपेगा, आप देखिएगा। अब यहाँ पे करें संख्या बयालीस तैंतीस इकतीस छब्बीस बीस अट्ठारह चौदह दस आठ तथा छः की माध्यिका है। देखिए फ्रेंड्स, इसको आप ट्रिक से बताएंगे ना, एक तो होता है फार्मूला पे कि फार्मूला पे लगाएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको जब बहुविकल्पीय देगा तो जैसे आज आपको बताने वाले हैं उसी उसी से लगाइएगा, जैसे आप आराम से आसानी पूर्वक से सवाल को कम समय में हल कर पाएंगे। देखिए जब ये माध्यिका निकालने के लिए कहेगा तो इसको पहले आरोही या अवरोही क्रम में लिख लीजिए। चलिए हम लिखते हैं आरोही, मतलब बढ़ते क्रम में लिखते हैं। सबसे छोटी संख्या क्या है आपका, छः है। छः से बड़ा आप देखेंगे तो आठ है, आठ से बड़ा दस है, दस से बड़ा चौदह है, चौदह से बड़ा अट्ठारह है, अट्ठारह से बड़ा बीस, बीस से बड़ा छब्बीस, छब्बीस से बड़ा इकतीस, इकतीस से बड़ा तैंतीस, तैंतीस से बड़ा कितना है, बयालीस है। अब फ्रेंड्स देखिए, अब इसमें ट्रिक क्या लगाएंगे कि ये जितनी संख्या लिखा है इसमें गिन लीजिए कितनी संख्या, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस है ना। तो आप क्या कीजिए कि चार संख्या इधर से इतना छोड़ दीजिए और चार संख्या इधर से छोड़ दीजिए, जो बीच में दो संख्या बचेगा फ्रेंड्स ना इसको जोड़ लीजिए। देखिए अब इसको जोड़िए तो बीस प्लस अट्ठारह, ठीक है, जोड़ के इसमें दो से भाग दे दीजिएगा। जोड़िए कितना हो रहा है, आठ दो एक तीन बटा के दो भाग देंगे उन्नीस आएगा, और यही क्या हो जाएगा, माध्यिका होगा। देखिए फ्रेंड्स कितना सिंपल तरीका से आप ट्रिक्स लगा लिए हैं, ठीक है, लेकिन फार्मूला आप लगाते तो यही बहुत बड़ा फार्मूला लगता है, ठीक है। तो फार्मूला मत लगाइएगा, जब विकल्पीय देगा तो आपको ट्रिक्स लगाना है। तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, यहाँ पे सत्रह नंबर का, कि किसी पूर्णांक पी के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप होगा। यहाँ पे बताना है कि धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप कौन सा होगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसमें देखिए p, p plus one, two p, two p plus one. तो पी के लिए धनात्मक पूर्णांक विषम संख्या क्या होगा, टू पी प्लस वन होगा। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। आपका अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह नंबर का है कि कास साठ अंश का मान होगा। देखिए फ्रेंड्स, कास साठ अंश का मान तो आपको डायरेक्ट याद रहेगा तभी हल कर पाएंगे। कास साठ अंश का मान होता है एक बटा के दो, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए, एक बटा के दो हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है उन्नीस नंबर का। देखिए यहाँ पे वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश अपान वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश का मान होगा। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अपान वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश। अब देखिए वन माइनस टेन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है, एक, एक का स्क्वायर कर लीजिए, वन प्लस टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, एक, एक का स्क्वायर कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक माइनस एक का स्क्वायर एक होगा, यहाँ एक, एक का स्क्वायर एक, एक में से एक गया जीरो बटा के एक, एक एक दो, दो का भाग जीरो में देखिए कितना होगा, जीरो। अब बताइए यहाँ पे देख लीजिए किसका मान आपका जीरो होता है, तो आपको पता होगा कि देखिए कास नब्बे का देखेंगे तो एक होगा, ठीक है, सॉरी दोस्तों कास नब्बे का ही जीरो होता है, साइन नब्बे का देखेंगे तो एक होगा, टेन नब्बे का देखेंगे अनंत होगा, साइन पैंतालीस का देखेंगे एक बटा कड़ी दो होगा। तो यहाँ पे आप हल किए तो कितना है जीरो, तो इसमें से देख लीजिए जिसको जीरो किसका आ रहा है तो एक का, ठीक है, कास नब्बे का मान जीरो होता है तो इसका सही जवाब आपका एक होगा। चलिए ये आपके सामने अगला सवाल है, आपके सामने बीस नंबर का सवाल है, किसी समय किसी स्तंभ की छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की कड़ी में तीन गुनी है, सूर्य का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश होगा। आपको बताना है यह कथन सत्य है या असत्य है। चलिए इस सवाल को लगा के बताते हैं। किसी समय किसी स्तंभ की छाया, देखिए ये आपका क्या है, स्तंभ है, और ये क्या है, आपकी छाया है, ठीक है, ये आपका क्या है, स्तंभ होता है, ये स्तंभ, स्तंभ की छाया बनेगा इधर, तो ये छाया है, छाया। अब कह रहा है कि किसी स्तंभ की छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की कितनी गुनी, यदि हम ऊंचाई को यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी ऊंचाई को यक्स मान लेते हैं, यक्स है तो इसकी छाया कितनी हो जाएगी, कितना कह रहा है कड़ी में तीन ना, यानी कड़ी तीन गुना, तो यहाँ पे लिखिए यक्स गुणा कड़ी तीन गुना होगा। और यहाँ पे देखिए इसको मिला लीजिए। अब यहाँ पे कह रहा है कि जो उन्नयन कोण बनेगा, इनको मतलब यहाँ थीटा ले लीजिए, ये कह रहा है थीटा का मान पैंतालीस अंश होगा, तो यहाँ पे देखिए पहले निकाल के बताते हैं। देखिए टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा के आधार, लंब क्या है आपका, देखिए ये लंब है, लंब यक्स है, आधार कितना है, ये यक्स कड़ी में तीन है, तो देखिए यक्स यक्स कट जाएगा। यहाँ पे टेन थीटा बराबर एक बटा कड़ी तीन बच रहा है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे टेन थीटा किसका मान होता है, एक बटा कड़ी तीन, तो यहाँ पे देखेंगे टेन तीस अंश का मान होता है, तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा आपका, तीस अंश होगा। तो देखिए फिर थीटा का मान तो तीस अंश आ रहा है, लेकिन यहाँ पे कर उन्नयन कोण पैंतालीस अंश, तो यहाँ पे क्या होगा, थीटा का मान तीस अंश होने के कारण ये क्या होगा, कथन आपका असत्य है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी, असत्य होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से हम बीस मैथ के महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बताए हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्नों को आप एक दो बार जरूर लगा लीजिएगा, यही बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम क्वेश्चन आएंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।